हेलो स्टूडेंट, इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि इंसान का हार्ट जो है पाँच लीटर पर मिनट के रेट से पंप कर रहा है मरकरी के 150 mm जितने प्रेशर पे, तो इंसान के हार्ट का पावर बताओ। तो चलो हम लोग पावर निकालते हैं कि हार्ट का पावर इस डेटा से क्या निकल के आता है। तो पावर होता क्या है? तो पावर आपका होता है वर्क डन बाय टाइम, यानी कि delta W by delta T. और वर्क डन क्या होता है प्रेशर के टर्म में? तो P इंटू डेल्टा वी होता है, है ना। ये आपको हीट में भी बताया जाता है और फ्लूइड में भी प्रेशर इंटू वॉल्यूम फ्लो, अगर मान लो डेल्टा वी हुआ है तो प्रेशर इंटू डेल्टा वी होता है वर्क डन और डिवाइडेड बाय डेल्टा टी। अब आपको प्रेशर दिया हुआ है एच जी के टर्म में, तो प्रेशर को लिखो रो जी एच, है ना, और डेल्टा भी दिया हुआ है वो भी सबको एक बार पुट करेंगे और divided by delta T, delta T यहाँ पे टाइम इंटरवल है। तो रो कितना दिया हुआ है, तो डेंसिटी जो है मरकरी का है आपका, वैसे इतना ही होता है डेंसिटी 13.6 इंटू टेन की पावर थ्री के जी पर मीटर क्यूब एसआई यूनिट में, और जी की वैल्यू 10 दे रखा है और हाइट कितना है तो 150 mm है मिलीमीटर, तो इसको मल्टीप्लाई कर दो 10 to the power minus three से, एसआई यूनिट आ जाए जिससे, और इंटू वॉल्यूम कितना है तो 5 लीटर है, तो 5 लीटर को अगर मीटर क्यूब में बदलोगे तो 5 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ये आपका वॉल्यूम हो गया, है ना। और टाइम कितना लगा है इतने देर में, तो एक मिनट, पर मिनट कहने का मतलब एक मिनट टाइम, है ना, तो एक मिनट का मतलब टाइम हो गया 60 सेकेंड। अब इसको सॉल्व करके निकालोगे तो ये लगभग कितना आएगा, 1.70 वाट, है ना। तो इस तरह से आपने देखा कि कितना आसानी से आ गया ये सॉल्यूशन। आशा कर रहा हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। Thank you.